Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Let's Learn From Home. I'm Sandhya Rai. We are studying the fundamental unit of life, cell. So आज हम पढ़ेंगे cell wall. So basically cell wall होती क्या है, पहले हम वॉल देख लो। वॉल का मतलब क्या होता है, घर की दीवारें। तो घर की दीवारें हमारा क्या काम करती हैं, प्रोटेक्शन का काम करती हैं, उसे स्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है, रिजिडिटी प्रोवाइड करती है। हमारा घर ऐसा तो नहीं है कि हमने अगर एक दीवार पर ऐसे हाथ मार दिया तो वो दीवार हमारी इरेगुलर शेप की हो गई, तो हमें वो शेप प्रोवाइड करती है। तो हमारा Cell Wall से मत-, वॉल से मतलब हमारा यही है। तो Cell Wall से हमारा बेसिकली मतलब यही हुआ। Cell Wall हमारा सिर्फ प्लांट सेल में पाया जाता है और उसे रिजिडिटी प्रोवाइड करता है, उसे स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है और प्लांट हमारा सीधा खड़ा हो सके, अपराइट, उसे उतनी स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। तो हमारा जो Cell Wall है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बाहर लाई करता है, मतलब आउटसाइड द प्लाज्मा मेम्ब्रेन। पहले Cell Wall आती है फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन आता है। और हमारा Cell Wall सेल्यूलोज का बना होता है। सेल्यूलोज हमारा एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है, बायोमोलिक्यूल है। Plant cell wall in addition to plasma membrane have another rigid outer covering called the cell wall. Plant cells wall lies outside the plasma membrane. हमारा जो <clears throat> Cell Wall है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन से आउटसाइड लाई करता है। Plant cell wall mainly compose of cellulose. Cellulose का बना होता है और ये कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस है जो स्ट्रक्चर और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है प्लांट को। हमारा हम पढ़ेंगे प्लाज्मोलाइसिस। प्लाज्मोलाइसिस से हमारा मतलब क्या है, लाइसिस का मतलब होता है टूटना और प्लाज्मा का मतलब जो प्लाज्मा हमारे अंदर है वो उसका टूटना प्लाज्मोलाइसिस कहलाता है। हम अगर किसी भी सेल को एक हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में डालेंगे, हाइपरटोनिक का मतलब बहुत ही ज़्यादा कंसनट्रेटेड सॉल्यूशन में डालेंगे, तो हमारा जो वाटर है वो सेल के अंदर से बाहर चला जाएगा, क्योंकि हमारा हायर कंसनट्रेशन से लोअर कंसनट्रेशन ज़्यादा है, तो हमारा बीकर में जो हमने सॉल्यूशन लिया है हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, उसके मुकाबले सेल के अंदर हमारा कंसंट्रेशन कम है, तो जो हमारा पानी है वो अंदर से बाहर चला जाएगा, सेल के अंदर से बाहर बीकर में चला जाएगा। तो जो सारा अंदर का सब्सटेंस है, सारा मटेरियल है सेल का, वो श्रिंक कर जाएगा और सब प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी श्रिंक कर जाएगी। उसे हम क्या कहेंगे, plasmolysis. When a living cell loses water through osmosis, there is shrinker और contraction of the content of the cell away from the cell wall. इस फिनोमेना को हम प्लाज्मोलाइसिस कहते हैं और ये हमारा लिविंग सेल में होता है, डेड सेल में नहीं होता है, क्योंकि जब हम ऑस्मोसिस से वाटर एब्जॉर्ब करते हैं तब ऐसा होता है। तो हम यहाँ पे हम एक एक्टिविटी देखेंगे। <clears throat> इस एक्टिविटी में क्या करना है कि इस एक्टिविटी में हमें एक लीफ लेना है, उस लीफ के लीफ को मतलब वही पील करके लीफ की वाइट कलर की होती है वो निकालेंगे हम, उसे माइक्रोस्कोप में देखेंगे। माइक्रोस्कोप में हमें ग्रीन ग्रीन ग्रैनुअल्स नजर आएंगे, वो क्या होंगे, वो क्लोरोफिल होंगे, ग्रीन ग्रीन ग्रैनुअल्स जो होंगे उसको हम एक शुगर सॉल्यूशन में डाल देंगे, कंसनट्रेटेड शुगर या सॉल्ट सॉल्यूशन में। तो हम देखेंगे जो हमारा सेल है वो श्रिंक कर जाएगा, क्योंकि वो कंसनट्रेटेड है हमारे सेल के मुकाबले, तो सारा सेल का लिक्विड बाहर चला जाएगा बीकर में, तो हमारा सेल श्रिंक कर जाएगा। फिर उन्होंने दूसरे इस पॉइंट में हमें ये कहा है कि पहले हम जो लीफ ले रहे हैं उसे बॉईल करें, बॉईल करके उसके सेल को डेड कर दें। जब हम डेड कर देंगे उसके बाद हम ये सारी एक्टिविटी दोबारा करेंगे तो हम देखेंगे कि प्लाज्मोलाइसिस नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि डेड सेल में प्लाज्मोलाइसिस नहीं होता, ऑस्मोसिस नहीं होगा तो प्लाज्मोलाइसिस नहीं होगा। हमारी जो cell wall है, जो हमारी cell wall है प्लांट, फंजाई या बैक्टीरिया की, ये सिर्फ डाइल्यूट सॉल्यूशन में डाइल्यूट सॉल्यूशन में रह सकती है, जैसे हाइपोटोनिक सॉल्यूशन जिसमें हमारा सेल की बाहर की कंडीशन जो है वो डाइल्यूट हो सेल के अंदर की कंडीशन से। तो, तो हमारा जो सेल होगा वो सारा पानी एब्जॉर्ब करेगा एब्जॉर्ब करेगा तो उसके बाद वो स्वेल करेगा, स्वेल करेगा तो मतलब तब तक स्वेल करेगा जब तक वो फटे ना, वो फटेगा नहीं बट वो स्वेल करता रहेगा और एक प्रेशर एग्जर्ट करेगा cell wall पे, और cell wall एक प्रेशर एग्जर्ट करेगी अंदर मतलब Nucleus के पास। तो जो हमारा लिक्विड प्रेशर एग्जर्ट करेगा उसे हम ऑस्मोटिक प्रेशर कहेंगे, और जो हमारा cell wall प्रेशर एग्जर्ट करेगा उसे वॉल प्रेशर कहेंगे। तो वो दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे और हमारा सेल बर्स्ट नहीं करेगा। ये जो हमारा क्राइट ये जो हमारा कैरेक्टरिस्टिक है, ये प्लांट को ना किसी भी कंडीशन में किसी भी कंडीशन में मतलब किसी भी कंडीशन से फाइट करने के लिए किसी भी कंडीशन से फाइट करने के लिए हेल्पफुल होता है। जैसे ये एनिमल सेल में नहीं होता है, एनिमल सेल में cell wall नहीं होती है, जब बाहर का सराउंडिंग चेंज होता है थोड़ा बहुत तो हमें भी फिर उसी सराउंडिंग के चेंज में के साथ चेंज होना पड़ता है, ठीक है। जैसे कि cell wall permit cell wall permit cell of plant, fungi and bacteria to withstand very dilute external medium. जैसे डाइल्यूट मीडियम होगा तो वो विदाउट ब्रस्टिंग, ब्रस्ट नहीं करेगा। इस मीडियम में क्या होगा, ये पानी लेगा ऑस्मोसिस के थ्रू और सेल स्वेल कर जाएगा और एक प्रेशर ग्रेडियंट बना, प्रेशर बनाएगा cell wall पे, और फिर cell wall भी एक प्रेशर बनाएगी, इक्वल प्रेशर जो स्वेल सेल को अगेंस्ट द स्वेल सेल. तो जो हमारा सेल होगा इस प्रेशर को कैंसिल कर देगा, आप आपस अपोजिट डायरेक्शन में दोनों प्रेशर लग रहे हैं तो वो दोनों आपस में कैंसिल कर देंगे और सेल ब्रस्ट नहीं करेगा।
ये इन वॉल्स की वजह से जो प्लांट है वो बहुत ग्रेटर चेंजेस में, अगर सराउंडिंग में कोई चेंज हो रहा है तो उसमें हेल्पफुल रहता है। एनिमल सेल में ऐसा नहीं है। अब हम सेल मेम्ब्रेन और cell wall में डिफरेंस देख लेते हैं। सेल मेम्ब्रेन मतलब हमारी झिल्ली और cell wall मतलब सेल की हमारी जो दीवार है। Cell wall हमारा, सेल मेम्ब्रेन हमारी वही प्लाज्मा मेम्ब्रेन को हम सेल मेम्ब्रेन भी कहते हैं। तो सेल में cell wall हमारा सिर्फ प्लांट सेल में पाया जाता है और सेल मेम्ब्रेन हमारा सब में पाया जाता है। फंजाई, बैक्टीरिया, प्लांट, एनिमल सब में हमारा सेल मेम्ब्रेन पाया जाता है। Cell wall सेल्यूलोज का बना होता है और सेल मेम्ब्रेन लिपिड और प्रोटीन्स का बना होता है। Cell wall नॉन लिविंग होती है हमारी, ये याद रखना है, और सेल मेम्ब्रेन हमारी लिविंग होती है। Nucleus, अब हम पढ़ेंगे Nucleus. Nucleus को हम ब्रेन ऑफ द सेल भी कहते हैं। Nucleus हमारा सेंटर पॉइंट होता है जहाँ पे सारे काम होते हैं, जो हमें मतलब जैसे कि हमारा ब्रेन है वो हमें गाइड करता है कि हमें ये ये चीज़ें करनी है, तो Nucleus भी सेल को पूरा मेंटेन करता है, उसे काम करवाता है Nucleus. अगर Nucleus ना हो तो हमारा सेल वर्क नहीं कर सकता, मतलब कर सकता है सेल वर्क Nucleus के बिना भी। Nucleus is the brain of the cell. Nucleus हमारा ब्रेन है सेल का, और ये इस Nucleus के अंदर हमारा डेंस प्रोटोप्लाज्म, मतलब बहुत ज़्यादा प्रोटोप्लाज्म होता है, क्योंकि इसके अंदर हमारा हेरिडिटी मटेरियल होता है, तो उसे न्यूट्रलाइज रखने के लिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रोटोप्लाज्म होता है। ये या तो हमारा पेरीफरी पे होगा या मीडियन में होगा। पेरीफरी मतलब साइडों में, प्लांट सेल में जो होता है वो हमारा Nucleus पेरीफरी cell wall के पास पाया जाता है, और मीडियन एनिमल सेल में मीडियन में। ये हमारा प्लांट सेल में होता है और ये हमारा एनिमल सेल में होता है। ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से कवर होता है और प्रो प्रोकैरियोटिक सेल जो होते हैं उसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हमारी नहीं होती है। और कुछ ऐसे सेल्स हैं जिनके अंदर हमारा Nucleus पाया नहीं जाता है, उनमें एक अलग स्पेशलिटी है जिसकी वजह से उसमें Nucleus नहीं पाया जाता है। जैसे कि हमारा आरबीसी हो गया, सीव ट्यूब हो गया, इन सब में Nucleus नहीं होता है। आरबीसी में हमारा Nucleus क्यों नहीं होता है? क्योंकि उसे ऑक्सीजन ऑक्सीजन कैरी करने के लिए ज़्यादा स्पेस चाहिए होता है, इसलिए उसमें Nucleus नहीं होता। और सीव ट्यूब में वो हमारा सीव ट्यूब डेड होता है, इसलिए उसके अंदर Nucleus नहीं होता, वरना हमारा जो यंग सीव ट्यूब होता है उसके अंदर Nucleus होता है।
अब हम एक और एक्टिविटी देखेंगे। इस एक्टिविटी में क्या है, एक हम आइसक्रीम वाला स्पून लेंगे, उस स्पून से हम अपने चिक पे एक बार उसे रब कर लेंगे। जब हम उसे रब करेंगे तो उसमें जो भी हमारा मटेरियल आएगा उसे हम स्लाइड पर रखेंगे। स्लाइड पर रखने के बाद उसमें सेफरिन डाल के हम कवर स्लिप से ढक के उसे जब माइक्रोस्कोप में चेक करेंगे तो हमें क्या नज़र आएगा। सेफरिन डाल सकते हैं, मिथाइल ब्लू सॉल्यूशन, ये हमारा कलरिंग सब्सटेंस होते हैं, इन्हें कलरिंग के लिए डालते हैं। तो इसमें हमें क्या नज़र आएगा, इनमें ये कहा है, इसमें हमें याद नज़र आएगा एक डार्क कलर स्पेरिकल ओवल या फिर डॉट लाइक, एक मतलब डॉट सा नज़र आएगा सेंटर में। वो हमारा क्या है, वो Nucleus है, जो हमने अनियन की पील में भी देखा था। जैसा हमारा कोई ये हमारा एक कोई सेल हो गया, उसमें बीच में Nucleus होता है, हमने अनियन की पील में भी देखा था। और ऐसी एक एक्टिविटी हमने अब ह्यूमन सेल पे की है। बस Nucleus हमारा दो मेम्ब्रेन से कवर होता है, डबल मेम्ब्रेन से कवर होता है, और उसके अंदर बहुत सारे पोर्स होते हैं। उन पोर्स से सामान मतलब जो भी मटेरियल है वो अंदर या बाहर जाता है, आउटसाइड और इनसाइड the मतलब from the nucleus to the cytoplasm. और Nucleus में हमारे क्रोमोसोम्स होते हैं जो रॉड शेप के होते हैं, और ये विजिबल, और ये तभी हमारे क्रोमोसोम तभी नज़र आते हैं एकदम रॉड शेप स्ट्रक्चर में जब वो डिवाइड करने वाला होता है। वैसे वो क्रोमेटिन फाइबर्स में होते हैं। जैसे nucleus has a double membrane covering of nuclear membrane. Nuclear membrane में पोर्स होते हैं जो ट्रांसफ़र ऑफ मटेरियल को अलाउ करते हैं Nucleus और इनसाइड Cytoplasm. Nucleus में क्रोमोसोम्स होते हैं जो विजिबल होते हैं रॉड शेप के, कब कभी जब वो सेल डिवाइड करने वाला होता है, उससे पहले वो विजिबल नहीं होते हैं। क्रोमोसोम में हमारे इंफॉर्मेशन होती है। क्रोमोसोम हमारा डीएनए से बना होता है, उसके अंदर हमारी जेनेटिक जेनेटिक इन्फॉर्मेशन होती है जो हमारे इनहेरिटेंस में काम आती है। जैसे कि तुम्हारे पापा से तुम में जो, तुम्हारे मम्मी पापा से जो भी तुम्हारी तुम्हारे अंदर इनहेरिटेंस आए, मतलब तुमने जो इनहेरिट <clears throat> किया है वो हमारा क्रोमोसोम्स के थ्रू ही हुआ है। ठीक है, क्रोमोसोम मेरा डीएनए और प्रोटीन का बना होता है। डीएनए तो हमें पता ही है, और हिस्टोन प्रोटीन का बना होता है। हिस्टोन में डीएनए मॉलिक्यूल हमारा इंफॉर्मेशन जो भी मतलब जो भी नेसेसरी इंफॉर्मेशन होती है कंस्ट्रक्टिव ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सेल, वो हमारा डीएनए हमारा पूरा कंडक्ट करता है। और जो हमारे डीएनए में फंक्शनल सेगमेंट होता है उसे हम जीन कहते हैं। डीएनए हमारा जीन से बना होता है।
Chromosome contain information for inheritance of character from parents to next generation from in form of DNA. DNA की full form deoxyribonucleic acid. Chromosome composed of DNA and protein. Chromosome किससे बने होते हैं? डीएनए और प्रोटीन से। DNA molecule contain the information necessary for constructing an organization cell. Functional segment of DNA are called genes. In a cell which is not dividing, जो हमारा सेल डिवाइड नहीं कर रहा है और रेस्ट स्टेज में है, तो हमारा उसमें भी जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन होती है वो क्रोमाटिन मटेरियल होती है। जब हमारा सेल डिवाइड करने वाला होता है तो वो क्रोमाटिन मटेरियल हमारा कंडेंस हो हो के क्रोमोसोम की फॉर्म फॉर्म में आ जाता है। क्रोमाटिन मटेरियल हमारा जैसे कि कोई धागे होते हैं ना, बहुत सारे धागे आपस में उलझे हों बहुत सारे, अगर तुमने देखा तो क्रोमेटिन मटेरियल हमारा Nucleus के अंदर वैसे ही प्रेजेंट होता है। जैसे हमारा सेल डिवाइड करने, मतलब जैसे ही नहीं, हम वैसे ट्वेंटी फोर आवर्स लगते हैं सेल को डिवाइड करने में, तो जब वो डिवाइड करने वाला होता है धीरे धीरे वो हमारा क्रोमोसोम क्रोमाटिन मटेरियल कंडेंस हो हो के क्रोमोसोम की फॉर्म में आता है। और Nucleus हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है सेलुलर रिप्रोडक्शन। सेलुलर रिप्रोडक्शन मतलब सेल का एक सेल से दो सेल, मतलब सेल का डिवाइड करना सेलुलर रिप्रोडक्शन होता है हमारा। In a cell which is not dividing, जो सेल हमारा डिवाइड नहीं कर रहा है, डीएनए प्रेजेंट होता है। कैसे प्रेजेंट होता है? क्रोमाटिन मटेरियल की फॉर्म में। क्रोमाटिन मटेरियल हमारा क्या होता है? Entangled mass of thread like structure, मतलब धागे जैसा एंटेंगल्ड स्ट्रक्चर होता है। जब सेल हमारा डिवाइड करने वाला होता है तो क्रोमाटिन मटेरियल हमारा क्रोमोसोम में <clears throat> बन जाता है और Nucleus हमारा central role in cellular reproduction, मतलब हमारा सेल डिवाइड करने वाला था उसमें Nucleus हमारा बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो इसी वजह से जो हमारा आरबीसी होता है और सीव ट्यूब होते हैं, ये सब हमारे डिवाइड नहीं करते हैं, ये बनते हैं। जैसे कि आरबीसी अगर हम एग्जांपल ले लें तो आरबीसी हमारा बनता है और वन ट्वेंटी डेज बाद वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो हमारा आरबीसी हमेशा मैन्युफैक्चर हो रहा है, वो डिवाइड नहीं करता। कभी भी एक आरबीसी से दो आरबीसी नहीं बनते हमारे, हमेशा आरबीसी नया बनता है, ठीक है, क्योंकि उसमें Nucleus नहीं होता है। बैक्टीरिया के अंदर हमारी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होते, क्यों? क्योंकि वो प्रोकैरियोटिक होता है। प्रोकैरियोटिक का मतलब होता है, प्रो का, प्रोकैरियोटिक में प्रो का मतलब होता है प्रिमिटिव या फिर प्राइमरी, और कैरियोट का मतलब Nucleus, मतलब प्राइमरी Nucleus. जैसे जैसे हमारे पास कोई नई चीज़ है उससे पुरानी है तो वो हमारे लिए प्रिमिटिव हो गई। तो यूकैरियोटिक हमारा बाद में आया और पहले प्रोकैरियोटिक था, तो उसे हमने प्राइमरी नाम दिया। Such an undefined nucleus nuclear region containing only nucleic acid, उसके अंदर सिर्फ न्यूक्लिक एसिड होता है जिसे हम न्यूक्लियोइड कहते हैं।
जिनमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता उन्हें हम प्रोकैरियोटिक सेल कहते हैं, और जिनमें होती है उन्हें हम यूकैरियोटिक सेल कहते हैं। Bacteria, there is absence of nuclear membrane, such an undefined nuclear region containing only nucleic acid called nucleoid. जिसमें सिर्फ न्यूक्लिक एसिड है उसे हम न्यूक्लियोइड कहते हैं। हमारा डीएनए में क्रो Nucleus जो था उसमें क्या था, डीएनए और प्रोटीन। जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती उसे हम प्रोकैरियोट कहते हैं, ठीक है, और होती है उसे यूकैरियोट कहते हैं। अब हम प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में डिफरेंस देख लेते हैं। Difference between prokaryote and eukaryote cell. Prokaryotic cell का हमारे होते हैं, उनमें कोई भी मेम्ब्रेन नहीं होती, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज नहीं होती, ना Nucleus में मेम्ब्रेन होती और और भी कोई ऑर्गेनेल अगर मेम्ब्रेन बाउंडेड है तो वो भी उसमें नहीं होता है। और ये यूजुअली बैक्टीरिया होते हैं, सिंगल सेल बैक्टीरिया, और ये सिंगल हमारा सिंगल सर्कुलर डीएनए कंटेन करते हैं। सिंगल सर्कुलर डीएनए मतलब ये हमारा ऐसा सर्कुलर डीएनए होगा, ये होता है इनके अंदर। <clears throat> और यूकैरियोटिक सेल हमारे में सारे मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज होती हैं, Nucleus, राइबोसोम्स, या मतलब राइबोसोम्स में नहीं होती, Nucleus, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, ये सब हमारे मेम्ब्रेन बाउंडेड होते हैं। और ये हम या तो सिंगल भी हो सकते हैं, मल्टी सेल हो सकते हैं, फंजाई, प्लांट और एनिमल्स। ये हमारा multi linear DNA, linear DNA मतलब ये ऐसे, ठीक है। ये हमने प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल की फिगर है। ये हमारा न्यूक्लियोटिक होता है, न्यूक्लियोइड है, ये देखो, ये हमारा अन मतलब मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लिक एसिड है, ऐसे ही पड़ा है, तो ये न्यूक्लियोइड है दो। और इसमें cell Wall होती है, cell Wall हमारी प्लांट सेल में भी होती है और फंजाई में भी होती है, दोनों में Nucleus हो। और ये हमारा न्यूक्लियोलस है, गोल्जी अपार्टस। अब हम पढ़ेंगे cell wall, oh sorry cytoplasm. हम पढ़ेंगे Cytoplasm. Cytoplasm हमारा क्या है, जो भी सारा लिक्विड मटेरियल है सेल के अंदर, रैदर देन सेल ऑर्गेनेलीज और Nucleus, वो सारा हमारा Cytoplasm होता है। ठीक है, cytoplasm is the fluid content inside the plasma membrane. Plasma membrane के अंदर सारा Cytoplasm है और cell Wall के अंदर सारा मटेरियल प्लाज्मोडियम है। सॉरी प्लाज नहीं, It also contain many special organized cell organelles. Cytoplasm mainly composed of water, salt, protein. ये हमारा किस किस से बना होता है? वाटर, सॉल्ट और प्रोटीन से। यूकैरियोटिक सेल में जो Cytoplasm होता है उसमें सारे मटेरियल इनसाइड द सेल और outside the cell, outside the nucleus. The cytoplasm include, eukaryotic cell में Cytoplasm में क्या क्या होता है? सारा material inside the cell and outside the nucleus. जैसे कि हमारा ये अगर सेल है और ये Nucleus है, तो जो cell Wall है इसके अंदर का सारा और इस Nucleus के बाहर का सारा, ये सारा Cytoplasm होता है, ठीक है। सो, आज के लिए बस इतना ही, और अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ जो भी अगर डाउट हो तो वो हम कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, और like our video, subscribe our channel and share this video with your friends. Thank you.